परिचय परिक्षा का समय है बैन गणित को दोहरा रहा है आज उसने दोहराने के लिए जिस वशय को चुना है वे है चार अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना मित्रों हम संख्याओं को जोड़ने और घटाने के बारे में जानते हैं आईए बैन के साथ चार अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना सीखें आओ सीखें चार अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना चार अंकों वाली संख्याओं को घटाना अंक रेखा का इस्तेमाल करके योग का अनुमान लगाना घुमावदार स्थानांतरन यानी कर्ब्ड शिफ्टिंग के इस्तिमाल से अनुमान लगाना चार अंकों वाली संख्याओं का योग बैन ने जो पहला सवाल चुना है उसमें 4541 और 2316 को जोड़ना है वह इन पंक्तियों में संख्याओं को लिख कर इस सवाल को हल करने की शुरुवात करता है याद है ना कि हम जोडने की शुरुवात 21 से करते हैं तो यहां योग हुआ साथ अब आईए दहाई की ओर चलें चार और एक का योग हुआ पाँच इस तरह हम सैकडा और हजार वाले अंकों को भी जोड़ते हैं जो संख्याओं हमें मिली वे हैं आठ और छे तो अगर 4541 और 2316 को जोड़ें तो योग आएगा 6857 री ग्रूपिंग के साथ जोड़ आईए 5327 और 3265 का योग करते हैं हम शुरुवात करेंगे इकाई को जोड़ने से ये है साथ जमा 5 यानी 12 अब दो को नीचे इकाई वाली लाइन में और एक को उपर दहाई वाली लाइन में लिखिए अब हम दहाई को जोड़ेंगे दो जमा 6 जमा 1 बराबर है 9 के अब दहाई वाली लाइन में नीचे 9 लिखिए अब हम सैकड़ा का जोड करेंगे 3 जमा 2 होता है 5 सैकड़ा वाली लाइन में नीचे 5 लिखिए इसी तरह 1000 जोड़िए हमें जवाब मिलता है 8 इसलिए 5,327 और 3,265 का योग बनता है 8,592 चार अंकवाली संख्याओं को घटाना मित्रों अब बैन संख्याओं को घटाएगा तो आईए 3,212 को 6,543 में जे घटाएं संख्याओं को उनके कॉलम में लिखें हम एक वाले कॉलम से घटाना शुरू करेंगे 3 में से 2 घटाने पर मिलता है 1 अब घटाईए 10 चार में से एक घटाएंगे तो मिलेगा 3 इसी तरह सैकडा और हजार को घटाईए 5 में से 2 घटाएंगे तो 3 बचेगा और 6 में से 3 घटाएंगे तो 3 बचेगा तो 6,543 में से 3,212 घटाने पर बच्चता है 3,331 हासिल लेकर घटाना अब समय है हासिल लेकर घटाने का 3,549 को 6,583 में से घटाईए हम शुरुवात फिर से इकाई वाले कॉलम से करेंगे 3 क्यूंकि 9 से कम है इसलिए हम 8 से 1 दहाई हासिल के रूप में उधार लेंगे इस तरह 3 बन जाएगा 13 और 8 बन जाएगा 7 अगर 13 में से 9 घटाएंगे तो हमें मिलते हैं 4 अब दहाई घटाएं 7 में से 4 घटाने पर मिलेगा 3 इसी तरह अब हम सैकडा घटाएंगे 5 में से 5 घटाने पर 0 ने मिलता है अब 1000 घटाईए 6 में से 3 घटाने पर 3 मिलेगा तो अगर 6,583 में से 3,549 घटाएं तो ये होगा 3,034 अंक रेखा का इस्तेमाल करके अनुमान लगाना आईए अब कुछ मज़ेदार करते हैं स्क्रीन पर आपको शून्य से 10 तक एक अंक रेखा नजर आ रही होगी क्या आप इस लाइन पर 5 की स्थिती का अनुमान लगा सकते हैं? जी हाँ, ये इस लाइन के बीच में होगा संख्या 3 की स्थिती शून्य और 5 के बीच होगी और संख्या 7, 5 और 10 के बीच होगी आईए 3 और 6 को जोड़ते हैं 3 और 6 को जोड़कर हमें मिलता है 9 और 9 की स्थिती 10 के नज़दीक होगी आईए अब शून्य से 100 तक की एक बड़ी अंकरेखा को लेते हैं क्या आप इस लाइन पर संख्या 20 की पोजिशन का अनुमान लगा सकते हैं? ये शून्य के नज़दीक होगी या 100 के? जी हाँ, ये शून्य के नज़दीक होगी और संख्या 70 की पोजिशन कहा होगी? जी हाँ, सत्तर 100 के नज़दीक होगी अगर हम 20 को 70 में से घटाएं, तो हमें मिलेगा 50 और 50 की स्थिती लाइन के बीच में होगी हमने क्या चर्चा की? चार अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना चार अंकों वाली संख्याओं को घटाना अंक रेखा का इस्तेमाल करके अनुमान लगाना